हेलो फ्रेंड्स तो आज मैं आपको बताऊँगी इंस्टेंट पालक पनीर कैसे बनाएँ। तो सबसे पहले मैंने प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक यहाँ पर फ्राई कर लिया है। उसके बाद मैंने लिया है अदरक लहसुन का पेस्ट जो मैंने प्याज में डाल दिया है। उसके बाद मैंने इसमें टमाटर की प्यूरी डाल के सारे मसाले अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मिक्स कर लिए हैं और इसको थोड़ा सा अच्छी तरीके से मिक्स करके छोड़ दिया है। तो अब मैंने इस पर लिड लगाकर इसे पाँच से दस मिनट के लिए छोड़ दिया ताकि सारे मसाले पक जाएँ। और यहाँ पर मैंने पालक ब्लांच करके रख लिया था, एक मिर्च डाल दी थी उसमें। तो उसके बाद मैंने पालक को ग्राइंडर में अच्छे से ग्राइंड कर लिया है, बहुत ज़्यादा ग्राइंड नहीं करना है, नॉर्मल रखना है। तो इस पालक को हमने जो पेस्ट रेडी किया था उसमें डाल दिया है और मसाले भी काफ़ी अच्छी तरीके से पक गए हैं। अब हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। इसे थोड़ा सा चलाना है और देखना है कि जो हमारा ये पेस्ट बन के रेडी हुआ है वो कितना पतला है। तो मैंने थोड़ा सा पालक को और पतला करने के लिए ब्लांच्ड पालक का पानी इसमें डाल दिया है जो मैंने अलग किया था। और अब मैंने इसको मिक्स करा है और मैंने मिक्सचर को चेक किया तो वो एकदम सेट था, ना इसे ज़्यादा गाढ़ा करना है ना ज़्यादा पतला। फिर मैंने पनीर को मीडियम पीसेस में कट किया है, मीडियम साइज़ के हैं। और मैंने पनीर को डाल दिया है पालक में। आप पनीर का कोई भी शेप रख सकते हैं और यहाँ पे देखिए कितना अच्छा लग रहा है पालक पनीर। तो अब मेरा पालक पनीर है बिल्कुल रेडी। मैंने थोड़ी देर इसे पकाया है, थोड़ी देर पनीर को पालक में डाल के सेट होने दिया है। और ये है पनीर का पराठा कान्हा जी के लिए भोग और ये है मेरा नाश्ता रेडी।